नमस्कार, TPV News में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं कुलदीप। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबरों के साथ। Jaipur, अजमेर और टोंक जिले की लगभग 1 करोड़ की आबादी को पेयजल उपलब्ध कराने वाले Bislpur Bandh पर इस बार 52 दिन से खुशियों का मानसून छाया हुआ है। सोमवार सुबह बांध का जलस्तर 313.2 RL metre का पार कर चुका है। बांध का जलस्तर अब 313.2 RL metre हो गया है। बांध को भरने वाली त्रिवेणी नदी का जलस्तर भी लगातार बढ़ रहा है और बांध का जलस्तर भी लगातार बढ़ रहा है। अब जल संसाधन विभाग के अधिकारी बांध के छलकने का इंतजार कर रहे हैं। प्रदेश में 1 जुलाई को जब मानसून सक्रिय हुआ था तब बांध का जलस्तर 309.05 RL metre था। राजधानी Jaipur में मानसून की झड़ी लगी हुई है। देर रात शुरू हुआ मानसून बारिश का दौर लगातार जारी है। पिछले 4 दिनों से धूप और उमस से लोग परेशान थे, लेकिन आज हुई बारिश से लोगों को राहत मिली है। बारिश से Jaipur के पर्यटन स्थल भी सैलानियों की आवाजाही से भरपूर हो चुके हैं। बारिश होने से सड़कों और निचली जगहों पर पानी भरने से लोगों को कई समस्याएं सामना करना पड़ रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक बारिश का यह सिलसिला अगले 2 दिन तक जारी रहेगा और इस बारिश के बाद जिले में तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई है। Jaipur के चाकसू में शीतला गांव स्थित लाकावास बांध इन दिनों लोगों के लिए पिकनिक स्पॉट बना हुआ है। रविवार को छुट्टी के दिन लाकावास डैम पर लोगों की खासी भीड़ देखने को मिली। बांध पर बने करीब 7 गेटों में पानी की चादर चलने के बाद बहते झरने में लोग लुत्फ उठाते हुए नजर आए। लोगों ने पानी में जमकर मस्ती की। Jaipur समेत आसपास के इलाकों में तेज बारिश होते ही बांध में पानी की आवक शुरू हो जाती है। किशनगंज कस्बे में मूसलाधार भारी वर्षा के बाद बरसात का पानी यहां बस स्टैंड, अस्पताल रोड, हाट परिसर में 2-2 फुट तक पानी भर गया है। यहां लगने वाले हाट में भी बरसात से पूरी तरह प्रभावित नजर आए। दुकानदारों के सामान भीग चुके हैं। वहीं तेज बारिश के कारण कस्बे के अस्पताल में पानी ही पानी हो गया है। पर्ची काउंटर, विश्राम स्थल, भर्ती मरीज, चिकित्सक कक्ष और अस्पताल परिसर में पानी भर गया है। कोली मोहल्ले में कई घरों में पानी भरा है। वार्ड नंबर 4 और 6 भाई कोली और मोहल्ले में बरसात का पानी कई घरों में घुस चुका है, जिसके चलते लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सवाई माधोपुर के उपखंड क्षेत्र खंडार में ग्राम राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में अध्यापक द्वारा विद्यालय के छात्राओं के साथ छेड़छाड़ की घटना में गांव के ग्रामीण काफी आक्रोशित है। इस घटना को लेकर वसुंधरा सरकार में संसदीय सचिव रहे खंडार के पूर्व विधायक भाजपा के प्रदेश मंत्री जितेंद्र गोठवाल ने अध्यापक द्वारा विद्यालय में छात्राओं के साथ छेड़छाड़ की घटना को लेकर राज्य की गहलोत सरकार में बच्चियों के साथ आए दिन हो रही घटनाओं पर दुख व्यक्त किया। गोठवाल ने कहा कि लचर प्रशासन और कमजोर कानून व्यवस्था के चलते शिक्षा का मंदिर भी बच्चियों के लिए सुरक्षित नहीं है। उन्होंने कहा कि इस मामले में यदि प्रशासन द्वारा तुरंत कार्रवाई नहीं की जाती है तो ग्रामीणों के साथ शीघ्र आंदोलन किया जाएगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए TPV news.